हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं दिलीप कुमार यादव, आप सभी लोगों को नमस्कार। Optimum Education Guidance पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं स्केलेटन सिस्टम के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, मतलब कंकाल तंत्र। तो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी भी आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं। चलते हैं आगे बढ़ने बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को भी लाइक कर दीजिए तो अच्छा होगा, और शेयर भी कर दीजिए ताकि आपके दोस्त लोगों को भी पता चल जाए, है ना। और चलती है आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा कल का क्वेश्चन था कि हमारे शरीर में मुख्य रूप से कितने संवेदी अंग पाए जाते हैं। How many sense organs are there in our body. तो हमारी जो बॉडी, हमारे शरीर में कितने सेंस ऑर्गन पाए जाते हैं? दो, तीन, चार या पांच। तो कुछ लोगों ने आंसर दिया था तो उनके आंसर सही हैं। तो मैं आप लोगों से बाकी जितने लोग देखते हैं इस वीडियो को और आंसर नहीं दे रहे हैं तो वो लोग भी आंसर देना स्टार्ट कर दें ताकि अपने आप का आकलन आकलन हो सके, है ना। गलत ही सही लेकिन कम से कम आंसर तो दीजिए, है ना। तो जो जिन लोगों ने कल आंसर दिया था डी नंबर पांच, तो उनका सही आंसर है कि जो हमारे शरीर होती है, हमारे शरीर में कितने संवेदी अंग पाए जाते हैं? पांच पाए जाते हैं। कौन कौन से होते हैं? तो जो प्रकाशग्राही, प्रकाशग्राही के लिए कौन सा होता है? नेत्र, आई। पहला होता है प्रकाशग्राही, कौन सा? नेत्र। दूसरा हो गया अपना स्पर्शग्राही, स्किन या इसी को त्वचा, है ना। और तीसरा होता है कौन सा? ध्वनिग्राही। चौथा हो गया अपना स्वादग्राही। पांचवा हो गया अपना गंधग्राही। तो ध्वनिग्राही में अपना आ जाएगा कर्ण यानी कान, ईयर, और स्वादग्राही में आ जाएगी अपनी जिह्वा, जीभ, टंग, और गंधग्राही में अपना आ जाएगा नाक, नोज, राइट। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पांच। तो अपना राइट आंसर क्या गया? पांच। तो जिन लोगों ने कल आंसर दिया था वो सही है उन लोगों का पांच, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन।
आज का ये पहला क्वेश्चन है कि सिर और ऊपरी जबड़े के बीच का जोड़ एक उदाहरण है। श्रोणी संधि पेल्विक ज्वाइंट का, बद्ध संधि फिक्सड ज्वाइंट का, ये कंदुक खलिका संधि बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट का, यह हिंज संधि हिंज ज्वाइंट का। तो जो सिर होते हैं और सिर और ऊपरी जबड़े, तो उनके बीच कौन सा जोड़ पाया जाता है? तो देखो हमारे शरीर में क्या होती हैं, कई प्रकार की संधियां होती हैं, है ना, कई प्रकार के ज्वाइंट पाए जाते हैं। तो उनको चार प्रकार से डिवाइड किया गया है। कौन कौन से? पहला हो गया अपना कंदुक खल्लिका संधि, कंदुक खल्लिका संधि मतलब बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। दूसरा हो गया धुराग्र संधि, तीसरा हो गया अपना हिंज हिंज संधि मतलब हिंज ज्वाइंट, और चौथा हो गया अपना कौन सा, अचल संधि मतलब फिक्सेड जॉइंट, अचल संधि। तो अपने को बताना है कि जो सिर और ऊपरी जबड़े होते हैं वह किस जोड़ के उदाहरण है। तो जो अपना सिर होता है और ऊपरी जो जबड़े होते हैं तो ये कैसे हैं, अचल होते हैं, ये गति नहीं कर सकते ना, तो ये किसमें आ जाएंगे, फिक्स्ड जॉइंट पे। मतलब अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर, राइट। और जो कंदुक खलिका संधि होती है ये कैसे होती है कि एक, एक कप शेप पे होती है। कैसी? कप शेप में होती है, मतलब कप शेप में होती है और इसके अंदर एक गोल गेंद के समान आकार की एक गोल अस्थियां होती है, वो फिट रहती है। मतलब जो ये, और ये पाई कहाँ जाती है, जो ह्यूमरस और अंश मेखला के बीच में होती है। कहाँ? ह्यूमरस और अंश मेखला के बीच। जो अपनी हिंद संधि होती है, हिंद संधि कहाँ पे पाई जाती है? जो अपनी हिंद संधि होती है ये क्या करती है, एक सीमित गति करती है, मतलब एक दिशा में गति करती है, और कितना, 180 डिग्री में, जो अपनी कोहनी हो गई और घुटनों में होती है, कोहनी हो गया और घुटनों में कौन सी पाई जाती है, अपनी हिंज हिंज ज्वाइंट पाई जाती है, राइट। और जो अचल संधि कहाँ पाई जाती है, जो अपने सिर और ऊपरी जबड़ों के बीच में, जिसको हम हिला नहीं सकते हैं, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या गया, बी नंबर। अपना अगला अपना अगला क्वेश्चन है कि दाहिने हाथ की अस्थि में कुल अस्थियां होती हैं। तो जो अपनी दाहिने हाथ होता है, दाहिने हाथ में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं, कितनी बोन्स पाई जाती हैं अपने राइट हैंड में। तो देखो जो अगर डिवीजन की बात करें, जो स्केलेटन का डिवीजन है, डिवीजन ऑफ स्केलेटन। तो इसको टू दो प्रकार से डिवाइड किया गया है। कौन कौन से? एक्सियल स्केलेटन, एक्सियल स्केलेटन यानी अच्छी कंकाल, और एपेंडिकुलर स्केलेटन मतलब उपांगी, एपेंडिकुलर स्केलेटन। तो जो एक्सियल स्केलेटन होता है इसमें कितनी होती हैं? 80 होती हैं, और जो एपेंडिकुलर होता है इसमें 126 होती हैं, राइट। तो जो एपेंडिकुलर होता है, एपेंडिकुलर में अपर लिम्ब, अपर लिम्ब हो गया और लोअर लिम्ब। तो अपर लिम्ब में कितनी होती हैं? 60 होती हैं, और लोअर लिम्ब में कितनी होती हैं? 60 होती हैं। और बाकी जो होती हैं जैसे पेक्टोरल ग्राइडल हो गई मतलब अंश मेखला, पेक्टोरल ग्राइडल ग्रेडल इसकी 4 होती हैं, और पेल्विक ग्रेडल, पेल्विक इसमें कितनी होती हैं? 2, इसको श्रोणी मेखला बोलते हैं। तो ये कितनी हो गई? 60, 60, 120, 124 और 126। तो जो अपेंडिकुलर होती है उसमें 126 और जो एक्सियल होती है उसमें कितनी? 80। तो अब हम बात किसकी करना है? दाहिने हाथ, मतलब तो जो अपना दाहिना हाथ, जो हाथ का आता है, जो वह किसमें आता है? अपर लिम्ब पे, अपर लिम्ब में। अपर लिम्ब में क्या आता है? हाथ आ जाता है। तो एक हाथ की पूछा है तो एक हाथ में अपर लिम्ब में कितनी पाई गई है? 60, है ना। तो अगर अपर लिम्ब की यानी एक हाथ की पूछा है तो इससे इसको किससे डिवाइड कर देंगे? 2, क्योंकि हमारे दो हाथ पाए जाते हैं, तो कितनी हो जाएगी? 30। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, राइट। अब बात करेगी अपर लिम्ब में कौन कौन सी हड्डियां पाई जाती हैं। तो जो अपर लिम्ब है, अपर लिम्ब में कौन कौन सी हड्डियां पाई जाती हैं? ह्यूमरस हो गई, कितनी होती है ये? 2। रेडियस, इसकी संख्या कितनी होती है? 2। उल्ना, ये कितनी होती है? 2। कार्पल, या कितनी होती हैं? 16। मेटाकार्पल, ये कितनी पाई जाती हैं? दस। और फेलेंजेस कितनी पाई जाती हैं? ट्वेंटी एट। ये किसकी हो गई? अपर लिम्ब की। कितनी हो गई इनको गिन लीजिए, twenty eight to thirty, thirty two, thirty four और थर्टी फोर सिक्स हो गया फोर्टी, देन फिफ्टी और ये टेन सिक्सटी, तो कितनी हो गई? साठ। तो अगर ये साठ हो गया, इसको डिवाइड कर देंगे तो अपना कितने आ जाएंगे, दोनों एक हाथ का मिला के तीस, तो अपना राइट आंसर क्या गया? तीस, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आप आगे बढ़े। इतना आप लोग को समझ में आ गया? तो अगर अभी भी समझ में आ रहा है दोस्तों तो फिर लाइक कर दीजिए यार। देखो अगर आपने डाटा के लिए तो पैसा खर्च कर ही दिया है, है ना, तो लाइक करने में क्या जाता है, तो कर दीजिए लाइक। और अगर शेयर करना चाहेंगे तो उससे अच्छी बात तो कोई होगी ही नहीं। तो चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि घुटनों की हड्डी का दूसरा नाम क्या है? The other name for knee cap is. तो घुटने की हड्डी है, तो घुटने की हड्डी को और हम अदर नेम, दूसरे नेम क्या बोलते हैं? पटेला, हंसली, स्टेपस या फीमर। तो जो स्टेपस होती है तो किसकी है? ये कान की हड्डी है। फीमर कहाँ की हो गई? ये जांघ की हो गई, है ना। अब बचा कौन? पटेला और कैल्विकल। तो जो अपनी कैल्विकल होती है, कैल्विकल कहाँ की होती है? ये कॉलर बोन होती है। इसी को हम क्या बोलते हैं? हंसली, हंसली। और तो ये कहाँ की होती है? कॉलर बोन होती है, कॉलर बोन। इसी को ब्यूटी बोन भी बोला जाता है। किसको? कॉलर बोन को। और तो अब बची कौन सी? पटेला। तो जो अपनी घुटने की हड्डी का दूसरा नाम क्या होगा? पटेला होगा। अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर। ये कैसी होती है? जो पटेला होती है कप शेप में होती है। क्या करती है? जो अपने घुटने होते हैं ना उसको कवर करने का काम करती है। कैसे? देखो ये, ये ऐसे होती है, ऐसे, और यहाँ पे एक गेंद के आकार के समान एक गोल आकृति में अस्थियां पाई जाती है, राइट। तो ये कौन सी हो गई? इसका नाम क्या होगा? पटेला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। अपना क्वेश्चन है कि ब्लैंक कारण अस्थियां कठोर होती हैं। तो अस्थियों में यानी हड्डियों में, बोन्स में क्या पाया जाता है जिसके कारण वे कठोर होती हैं? मैग्नीशियम सॉल्ट, कैल्शियम सॉल्ट या सोडियम सॉल्ट या कॉन्ड्राइटन सॉल्ट। तो क्या पाया जाता है? तो देखो जो हमारी बोन्स होती हैं किस किस से बनी होती हैं? कैल्शियम और फॉस्फेट इनका मुख्य घटक होता है, है ना। कौन सा? फॉस्फेट हो गया। तो जो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर, कैल्शियम लवण, राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव खोपड़ी में चेहरे की हड्डियों की संख्या कितनी होती है? How many facial bones are there in the human skull. तो देखो जो मानव खोपड़ी स्कल में कितनी हड्डियां होती हैं? स्कल में होती है ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू होती हैं। अगर तो अब किसकी बात करेंगे? जो कपाल होती है, सॉरी, जो ये मानव खोपड़ी में कितनी स्कल, इसको नहीं बोलते हैं, है ना, इसको अपन क्या बोलते हैं? क्रेनियम बोलते हैं, कैनियम, ठीक। तो जो कैनियम यानी पूरी टोटल कितनी होती है? ट्वेंटी टू, बाईस होती है, जिसमें स्कल यानी जो खोपड़ी की कितनी होती है, एट होती है। और फेशियल की बात करें तो कितनी होती है? चौदह होती हैं। तो चौदह आठ कितनी हो जाता है? बाईस। तो अपने को यहाँ पे किसकी पूछा है? चेहरे की हड्डी, फेशियल हड्डी पूछा है। तो वह कितना जाएगा अपना राइट आंसर? सी हो जाएगा, राइट। तो अपना राइट आंसर क्या गया? सी नंबर। और बात करें अगर चेहरे की हड्डी में कौन कौन सी होती हैं, तो जो चेहरे की हड्डी में होती है, एक नाक की हड्डी हो गई, नाक की हड्डी हो गई, और हीन टरबाइन हो गई, हीन टरबाइन, वोमर हो गया, लैक्रिमल्स, लैक्रिमल्स और जाइगोमैटिक, प्लाटिन और दाढ़ की और दाढ़ की हड्डी और जबड़े हड्डी, जबड़े की हड्डी। तो जो नाक की हड्डी है ये कितनी पाई जाती है? दो। हिंड टरबाइन कितनी पाई जाती है? ये भी दो। वोमर जो होती है उसकी संख्या कितनी होती है? एक। लैक्रिमल्स की संख्या दो। जाइगोमैटिक कितनी पाई जाती है? दो। प्लाटिन की बात करें तो ये कितनी? दो। दाढ़ की हड्डियां कितनी होती हैं? दो। और जबड़े की हड्डी हो गई एक। तो कितनी हो गई गिन लीजिए, टू टू फोर, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और एक चौदह। तो अपना राइट आंसर क्या आ गया? चौदह, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन।
कि निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्यों में बॉल एवं सॉकेट जोड़ का एक उदाहरण है? कलाई का जोड़, कूल्हे का जोड़, उंगली का जोड़ या गर्दन का जोड़? तो अभी हमने बताया था कि बॉल एवं सॉकेट जोड़, जो बॉल एवं सॉकेट पॉइंट जिसको हम क्या बोलते हैं, कंदुक खल्लिका संधि, तो यह किसका जोड़ है? तो यह किसका जोड़ है? तो यह कूल्हे का जोड़ है। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर, राइट। तो जो अपना बॉल एवं सॉकेट जोड़ होता है यह किसका जोड़ होता है? कूल्हे का जोड़ होता है। कैसा? ये श्रोणी मेखला में पाया जाता है ना, कैसे पॉकेट के समान ये बैठ जाता है। और बात करें अगर कलाई के जोड़ को, तो जो कलाई का जोड़ होता है वह कैसे होता है? कॉन्डोलॉइड और की और की कुलेशन से बना हुआ होता है, राइट। और अगर उंगली के जोड़ की बात की जाए तो उंगली का जोड़ कैसे होता है? कंघी के समान। देखिए हो गए ना, ये कंघी हो गई और ये कंघी, तो ऐसे जोड़ किसमें पाए जाते हैं? उंगली के जोड़ में पाए जाते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया है? बी नंबर। जो बॉल एवं सॉकेट जोड़ होता है वह किसमें पाया जाता है? कूल्हे के जोड़ पे पाया जाता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े कि मानव शरीर में आपको किस जगह पर कष्टिका हॉइड अस्थि मिलेगी? छाती में, गर्दन में, घुटने में या कूल्हे में? तो जो हॉइड अस्थि होती है वह कहां पाई जाती है? तो देखो, जो अपनी हॉइड अस्थि होती है, कष्टिका हड्डी होती है, कष्टिका अस्थि, तो जो अपनी कष्टिका अस्थि होती है वह कहां पे पाई जाती है? गर्दन में। ये सपोज करो ये अपना क्या हुआ? गर्दन हुआ, ठीक। तो इस गर्दन में यहाँ पे कौन सी पाई जाती है? अपनी कष्टिका हड्डी पाई जाती है, राइट। तो यहाँ पे अपनी क्या पाई जाती है? ये कौन सी हो गई? कष्टिका। और यहाँ पे ये क्या होती है? फेरिंग्स होती है, राइट। फेरिंग्स नहीं, सॉरी, लैरिंग्स होती है। तो जो अपनी कष्टिका हड्डी होती है ये कहाँ पे पाई जाती है? गर्दन में। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? बी नंबर। और ये किस आकार में होती है? जो घोड़े का नाल होता है ना, घोड़े के नाल के आकार की होती है।
घोड़े के नाल के आकार की होती है। और ये कैसी होती है? ये अपनी बॉडी में, अपने शरीर में तैरती हुई पाई जाती है, फ्लोटिंग में, ठीक। इसको सबसे फ्री हड्डी किसको बोला जाता है? यही अपनी कष्टिका अस्थि को बोला जाता है। तो अपना राइट आंसर क्या गया? B number. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंकाल पेशी और हड्डी को आपस में जोड़ने वाला ऊतक है, तंत्रिका, लिगामेंट, टंडन या इनमें से कोई नहीं। तो जो कंकाल पेशी और हड्डी को आपस में जोड़ने वाला कौन सा ऊतक है? तो देखो, जो बोन को बोन से जोड़ता है, मतलब बोन से बोन, वह कौन है? बल्ब। तो यानी कि जो बोन से बोन को जोड़ता है वह कौन हो गया? लिगामेंट, लिगामेंट हो गया, राइट। और जो मांसपेशियों को किससे? बोन से जोड़े, वह कौन सा कहलाता है? एमटीबी, मतलब टेंडरा, या सोच सॉरी इसको टेंडन या कंडरा बोलते हैं, टेंडन या कंडरा, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर, टेंडन। और अगर बात करें कि अगर मांसपेशी को मांसपेशी से जोड़े, कौन? अगर मांसपेशी से मांसपेशी को जोड़े तो वह क्या कहलाती है? वह फैशिका। कौन सा टिश्यू होता है जो मांसपेशी को मांसपेशी से जोड़ता है? फैशिका। उसी को हम क्या बोलते हैं? संपट्ट। तो इतना समझ में आ गया कि जो अगर हड्डी को हड्डी से जोड़े वह क्या कहलाता है? लिगामेंट। और जो मांसपेशी को हड्डी से जोड़े हुआ है टेंडन कहलाता है या कंडरा। और जो मांसपेशी को मांसपेशी से जोड़ता है वह क्या कहलाता है? फैशिका। और अगर इन जोड़ों को या अध्ययन को, यानी कि ये ज्वाइंट होते हैं, ज्वाइंट का अध्ययन क्या कहलाता है अपना? सिंडेस्मोलॉजी। सिंडेस्मोलॉजी, सिंडेस्मो सिंडेस्मोलॉजी यानी ज्वाइंट का अध्ययन, स्टडी ऑफ ज्वाइंट।
स्टडी ऑफ जॉइंट क्या कहलाता है? सिंडेस्मोलॉजी कहलाता है। तो जो अगर कंकाल पेशी को हड्डी से जोड़ने वाला क्या कहलाएगा अपना, इस पे राइट आंसर क्या होगा? टेंडन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं हम अपन कि मानव शरीर में पेशियों की संख्या कितनी होती है? तो अपने जो मानव शरीर में पेशियों की संख्या, मसल्स की संख्या कितनी होती है? 106, 206 या 423 या 639। तो कितनी होती हैं? बात करें अगर पेशियों की तो पेशियां कितनी प्रकार से होती हैं? तीन प्रकार से। कौन कौन सी? ऐच्छिक मांसपेशियां, अनैच्छिक मांसपेशियां और हृदय मांसपेशियां। और इनकी संख्या कितनी होती है? 639। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? डी नंबर, राइट। और जिसमें से 639 में से जो 400 पेशियां होती हैं वह कैसी होती हैं? रेखित पेशियां होती हैं, रेखित पेशियां, राइट। और मानव शरीर में सबसे बड़ी पेशी कौन सी है? जो सबसे बड़ी पेशी है वह कौन सी होती है? ग्लूटस मैक्सिमस होती है, ग्लूटस मैक्सिमस, मैक्सिमस। और सबसे लंबी पेशी, सबसे लंबी पेशी की बात करें तो कौन सी होती है? सार्टोरियस, सार्टोरियस। और सबसे ज्यादा पेशियां पाई कहाँ जाती हैं? अगर सबसे ज्यादा पेशी पाई जाती हैं कहाँ पाई जाती हैं? पीठ में। सबसे ज्यादा पेशी, पेशियां कहाँ पाई जाती हैं? पीठ में। कितनी पाई जाती हैं? 180, राइट। बढ़े आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां मौजूद होती हैं? तो मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां मौजूद होती हैं? तो अभी हमने जस्ट पिछले क्वेश्चन में बताया था कि मानव खोपड़ी में कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? 22, जिसमें से कौन-कौन सी हो गई? स्कल हो गई और फेशियल की हो गई, फेस की हो गई। तो स्कल की कितनी होती हैं? 8, और फेस की होती है कितनी? 14। कितनी हो जाती है? 22। तो हमने वहां पे बता दिया था कि जो चेहरे की हड्डियां होती हैं उनके नाम लिखवा दिया था। अब बात कर लेते हैं किसकी? स्कल की। इसको क्या बोलते हैं? कैनियम हड्डियां, कैनियम, राइट। तो जो स्कल होती है, स्कल में कितनी पाई जाती हैं? तो एक हो गई ललाट जिसकी संख्या होती है 1, दूसरी होती है पार्श्विका, कितनी होती है? दो। कब्जेदार, कब्जेदार होती है कितनी? दो, सॉरी कब्जेदार होती है एक। जो अस्थाई होती है वह कितनी होती है? दो होती हैं। और एफिनाइड होती है एक और एथमाइड होती है एक। कौन सी हो गई? एक एफिनॉइड हो गई, ये कितनी होती है? एक, और एथेमॉइड हो गई, एथेमॉइड ये कितनी हो गई? एक। तो इसमें गिनती कर लीजिए कितनी हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात एक आठ, तो कितनी हो गई? आठ। और हमने फेस, फेस की बता दिया था चौदह, तो कितनी हो जाती हैं? चौदह और आठ बाईस। और अगर कभी-कभी पूछ लेता है कि यानी कि खोपड़ी से जुड़ी हुई, तो खोपड़ी से जुड़ी हुई होती हैं ट्वेंटी नाइन, तो ये आपको ऑप्शन के हिसाब से करना पड़ेगा, क्योंकि ये, ये कभी इकट्ठा नहीं देगा कि बाईस और ट्वेंटी नाइन कभी इकट्ठा नहीं देता है। और अगर कभी पूछ लेता है, अगर ऑप्शन पे बाईस नहीं रहता है तो वहां पे आपको क्या बताना पड़ेगा? ट्वेंटी नाइन, राइट। क्योंकि जो छह होती हैं वह तीन जुड़ी हुई होती हैं, कौन सी? कान की जो जुड़ी हुई होती है, राइट। तो कितनी हो जाती हैं? ट्वेंटी नाइन हो जाती है, कान की होती है और एक और होती है, है ना। तो इसका अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर बाईस, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। और सॉरी, जो अपना जबड़े की हड्डी होती है ना, जबड़े की हड्डी को क्या कहा जाता है? मैंडिबल कहा जाता है। जो फेस में होता है, फेस में क्या होती है? जबड़े की हड्डियां भी पाई जाती है ना। तो जो जबड़े की हड्डी है, जबड़े की हड्डी, जबड़े की हड्डी को अपन क्या कहते हैं? मैंडिबल, मैंडिबल कहा जाता है, राइट। और जब आप देखना कि खोपड़ी में छिद्र होते हैं ना, छोटे छोटे छेद होते हैं, उन छेद को क्या कहा जाता है? फोरमिना कहा जाता है। खोपड़ी में छेद, छेद, तो उसको क्या कहा जाता है? फोरमिना कहा जाता है, फोरमिना। ये फोरमिना क्या करते हैं? जो ब्लड वेसल्स हैं और पल्स होती हैं, जो नसें होती हैं, उनको आने जाने की अनुमति देते हैं। कौन? ये अपने छेद जो फोरमिना होते हैं, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि अक्षी कंकाल में कितनी हड्डियां होती हैं? एक्सियल स्केलेटन, तो एक्सियल स्केलेटन में कितनी हड्डियां होती हैं हमने बताया था अभी। तो एक्सियल स्केलेटन में कितनी होती हैं? एक्सियल में होती हैं सॉरी अस्सी, और अपेंडिकुलर में कितनी होती हैं? एक सौ छब्बीस। कितनी होती हैं? अस्सी, और अपेंडिकुलर में कितनी होती हैं?
126। तो अपना यहाँ पे क्या पूछा है, एक्सियल, तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा, ए नंबर, राइट। तो अब बात कर लेते हैं इसमें 80 कैसे कैसे होती हैं। तो देखो जो अपनी स्कल हो गई यानी खोपड़ी की कितनी हो गई, 22, है ना। क्रेनियम और फेशियल की आठ, आठ हो गई अपनी क्रेनियम की, और फेशियल की हो गई 14। तो स्कल की बात करें तो वो कितनी हो गई, 22। और अपनी एक कष्टिका हड्डी थी व्हाइट होर्नस, व्हाइट बोन कितनी हो गई, एक। एक हो गई ऑडिटोरी ओसिकाइक जिसको मध्यकर्ण बोलते हैं, ऑडिटोरी ओसाइकल कोशील हुआ है ना। और दूसरी हो गई कशेरुकाएं जिसको वर्टेब्रल कॉलम बोलते हैं, वर्टेब्रल कॉलम कितनी हो गई, 26। और हो गई थॉरेक्स। तो थॉरेक्स को हमने कल भी बताया था, थॉरेक्स कितनी हो जाएंगी, 25। एक हो जाएगी कौन सी, स्टर्नम, और 24 हो जाती हैं रिब्स। तो कितनी हो जाती हैं टोटल मिला के, 25। तो इसमें अभी इसको गिन लीजिए कितनी आ जाएंगी, 80 आ जाएंगी। 25 और 26 ये हो जाएंगी 51, 51 और 6 57, 58, 260, 62 यानी 80 हो जाएगा, राइट। तो कितनी होती है एक्सियल स्केलेटन, 80 होती है। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पे जो 126 दिया है वह किसकी होती है, 126 होती है अपेंडिकुलर की, ये तो हमने लिख ही दिया है। और जो 206 होती है पूरे हमारे बॉडी में, पूरे शरीर में कितनी होती है, 206 होती है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं कि कॉलर की हड्डी को किस नाम से जाना जाता है। अभी हमने कॉलर की हड्डी का एक बार जिक्र किया था, तो कॉलर की हड्डी को किस नाम से जानते हैं, कॉरेकॉइड, स्कैप्यूला या पटेला या क्लेविकल। तो जो अपनी कॉलर की हड्डी है, कॉलर की हड्डी को किस नाम से जानते हैं, जो कॉलर की हड्डी होती है उसको क्लेविकल के नाम से जानते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, हंसली। हिंदी में कभी-कभी नाम पूछ लेता है ना। तो इसका अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर। और जो कॉलर की बोन होती है, कॉलर की बोन को भी क्या बोला जाता है, ब्यूटी बोन बोला जाता है। जो ब्यूटी बोन होती है वह कौन होती है, अपनी कॉलर की बोन ही होती है, राइट। और जो कॉरिकॉइड होती है, कॉरिकॉइड को क्या बोलते हैं, असंतुंड बोलते हैं। कभी-कभी हिंदी के नाम लेने में इतनी ज्यादा वो होती है, असंतुंड।
जो ये थोरिसन मैमल्स थोरिसन मैमल्स होते हैं उनको छोड़ करके बाकी सभी मैमल्स में पाई जाती है। कौन? कॉरिकॉइड बोन, राइट। और जो स्कैपुला होती है, ये स्कैपुला क्या बोल, कहाँ होती है? जो अपने अपर आर्म होती है ना, अपर आर्म बोन में जो कॉलर को जोड़ने का काम करती है, कौन करती है? वह स्कैपुला करती है, ह्यूमरस में होती है, राइट। और जो ये पटेला है, पटेला तो आप लोग को पता चल ही गया होगा, ये कहाँ की है? घुटने की हड्डी है, नी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि मानव हड्डी का मुख्य घटक क्या है? What is the main constituent constituent of the human bone? Phosphorus, iron, calcium या जिंक। तो देखो मानव की जो हड्डी है उसके वह किस किस से, यानी कि उसमें मुख्य घटक कौन कौन से होते हैं? कैल्शियम और फॉस्फेट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर। कैल्शियम फॉस्फेट तो दिया नहीं है ना, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? C number, right. Next question की ओर आगे बढ़े अब अपन कि कार्पल्स और मेटाकॉर्पल्स हमारे ब्लैंक की हड्डियां हैं। तो जो कार्पल्स और मेटाकॉर्पल्स कहाँ पाई जाएंगी? खोपड़ी में, चेहरे में, हाथ में या पैर में। तो जो कार्पल्स होती हैं और मेटाकॉर्पल ये कहाँ पाई जाती हैं? ये दोनों हाथ में पाई जाती हैं, राइट। कहाँ पाई जाएंगी? हाथ में पाई जाती। तो जो ये अपनी मेटाकॉर्पल्स होती है तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। तो जो अपनी मेटाकॉर्पल्स होती है, मेटाकॉर्पल्स कहाँ कहाँ की हड्डी है? ये हथेली की हड्डी है। हाथ में कहाँ पाई जाती है? हथेली में। इसकी संख्या कितनी होती है? पांच। और अगर बात करें कॉर्पल की, कॉर्पल की ये कहाँ की हड्डी होती है? ये कलाई की हड्डी होती है। इसकी संख्या कितनी होती है? आठ। और अगर कभी कॉर्पल की जगह अगर आप कंफ्यूज हो जाते हो किस किस पे, टॉर्सल और मेटाटॉर्सल पे, कौन कौन सा, एक हो गया टॉर्सल और मेटाटॉर्सल। तो जो मेटाटॉर्सल है और टॉर्सल है ये कहाँ की है? पैर की हड्डियां होती हैं। तो जो अपनी मेटाटॉर्सल होती है उसकी संख्या कितनी होती है? पांच। और जो टॉर्सल होते हैं उसकी संख्या कितनी होती है? सात। और बचा क्या? स्कल। स्कल की संख्या तो हमने बता ही दिया था कितनी होती है, आठ। और फेस की कितनी होती है? चौदह, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया था? सी। और जो पैर की कौन कौन सी हो गई? टॉर्सल हो गई, मेटाटॉर्सल हो गई, ट्यूबुला होती है, फीमर होती है, ये सब किसकी हैं? पटेला हो गई, ये सब किसकी है? पैर की हड्डियां होती हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन निम्न में से कौन सा एक हमारे पैर पश्चपाद की हड्डी नहीं है? तो अब वहां पे हाथ की पूछ लिया था, यानी कि क्वेश्चन को घुमा के, और यहाँ पे अब डायरेक्टली पूछ लिया कि जो पश्चपाद की हड्डी मतलब पैर की हड्डी नहीं है। तो अपन देखिए कि क्या है, यहाँ पे क्या पूछा है कि पैर की हड्डी नहीं है, तो पैर की जो टीबिया हो गई, फीमर हो गई, फेबुला हो गई, ये कहाँ की है? ये सभी तो पैर की हैं, और बची कौन सी? रेडियस। तो जो अपनी रेडियस होती है वह कहाँ की हड्डी होती है? यह हाथ की हड्डी होती है। तो अपना राइट आंसर इस पे क्या जाएगा? ए नंबर, राइट। और बात करें जो टीबिया हो गई और फेबुला हो गई, टीबिया और फेबुला मिला के पैर में कितनी होती हैं ये? फोर्टीन, चौदह होती हैं। और फीमर की बात करें तो फीमर की कितनी होती है? दो। और ये कहाँ की होती है? जांघ की हड्डी होती है। और ये हमारे शरीर की, शरीर की क्या है? सबसे लंबी हड्डी है, सबसे लंबी हड्डी कौन? फीमर, जांघ की। और सबसे छोटी हड्डी कहाँ होती है? कान में। कौन, क्या नाम है उसका? स्टेपस, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन। स्कैपुला क्लेविकल अस्थि पाई जाती है कंधे में, कलाई में, हथेली में या अंगुली में। तो जो स्कैपुला है, स्कैपुला क्लेविकल, वह कहाँ पाई जाएगी बताइए? कंधे में पाई जाएगी, कलाई में पाई जाएगी या हथेली में पाई जाएगी? तो देखो जो अपनी क्या होती है ये स्कैपुला, ये क्या हो गई अपनी स्कैपुला हो गई, स्कैपुला, राइट। और यहाँ पे क्या होती है, ये क्या हो गई अपनी, डायग्राम थोड़ा सही से बना नहीं है, ये क्या है अपनी स्टर्नम हो गई। ये कौन से शेप पे होती है? टी शेप पे होती है। कहाँ पे? थोरेसिक कैविटी की है ना, चेस्ट की ये हड्डी होती है। इसी को क्या और क्या दूसरा नाम बोलते हैं? इसी को ब्रेस्ट बोन भी कहा जाता है, ब्रेस्ट बोन या चेस्ट बोन भी कहा जाता है। किसको? स्टर्नम को। तो जो क्या हो गई, जो ये स्कैपुला हो गई और स्टर्नम हो गई, उसी को यानी कि ये जो फिर इसी को जो जोड़े हुए रहती है वह कौन होती है? जो पट्ट लंबवत पाई जाती है वह कौन सी होती है? क्लेविकल, क्लेविकल, क्लेविकल। इसी को क्या बोलते हैं? ये कौन सी होती है? कॉलर बोन होती है। इसी को और क्या नाम बोलते हैं? ब्यूटी बोन, ब्यूटी बोन। तो जो स्कैपुला हो गई और क्लेविकल, तो जो स्कैपुला और क्लेविकल ये दोनों मिलकर के क्या बनाते हैं? दोनों मिलकर के किस, कौन सी अस्थि बन जाएंगी? कंधे की। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर। कौन सा? इन द शोल्डर. तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? A number. Right. Next question की ओर आगे बढ़े अब अपन कि प्रत्यस्थ इलास्टिक ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उन्हें कहते हैं स्नायु, लिगामेंट या तंतुमय ऊतक, फाइब्रस टिश्यू या फाइब्रिन या मांसपेशी ऊतक। तो अभी हमने जस्ट कुछ समय पहले यानी कि कुछ दो तीन क्वेश्चनों के पहले हमने बताया था कि अगर बोन से बोन जुड़ता है तो वह कौन जोड़ता है? लिगामेंट, है ना, लिगामेंट जोड़ता है। और बोन को मसल से कौन जो जोड़ता है? टेंडन। उसी को क्या बोलते हैं? टेंडन। उसी को क्या बोलते हैं? कंडरा बोलते हैं। और मांसपेशी को मांसपेशी से कौन जोड़ता है? कौन सा जोड़ता है? अभी हमने बताया था, उसको हम बोलते हैं संपट्ट या क्या बोलते हैं? फैशिका, फैशिका, संपट, राइट। तो यहां पे क्या पूछा है कि जो ऊतक जो हड्डियों को एक साथ वह कौन पकड़े रहता है? लिगामेंट। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर, स्नायु। लिगामेंट को और दूसरा नाम क्या बोलते हैं? स्नायु, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि निम्नलिखित में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग है? अस्थि, दंतवल्क या डेंटिन या सीमेंटम। तो अपने शरीर का सबसे दृढ़ भाग, सबसे कठोर भाग कौन सा है? स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट तो किसको बोलते हैं? तो देखो, अगर हम बात करें कहाँ की, एनिमल किंगडम की, एनिमल किंगडम, तो अगर जंतु जगत की बात करें तो जंतु जगत में सबसे कठोर भाग, सबसे कठोरतम भाग कौन होता है? इनेमल। और अगर बात करें किसकी, प्लांट किंगडम की, प्लांट किंगडम, अगर पादप जगत की बात करें तो पादप, पादप जगत में कौन सा होते हैं? स्पोरोपोलेनिन, स्पोरोपोलेनिन, जो कहाँ पाए जाते हैं? ये परागकण के ऊपर पाए जाते हैं, परागकण के ऊपर। तो अपना राइट आंसर इसमें से क्या चला जाएगा? जो इनेमल होता है, इनेमल कहाँ पाया जाता है? दंतवल्क पे। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, राइट। और आप लोग देखे होंगे कि जो अपने फॉसिल्स होते हैं ना, फॉसिल्स पे सबसे ज्यादा किसके वो मिलते हैं? तो फॉसिल्स में सबसे ज्यादा दांत और परागकण के ही मिलते हैं। क्यों? क्योंकि ये सबसे ज्यादा कठोर भाग होते हैं, राइट। तो अपना राइट आंसर क्या आ गया इस पे? बी नंबर, दंतवल्क। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि हड्डियों हड्डियां एक दूसरे से संधियां द्वारा जुड़ी रहती हैं, जिसका अध्ययन कहलाता है ऑर्गेनोलॉजी, ऑर्थोलॉजी, ऑन्कोलॉजी या ऑर्निथोलॉजी, क्या कहलाएगा? तो देखो जो अपना क्या है, ऑर्गेनोलॉजी। ऑर्गेनोलॉजी क्या कहलाता है? स्टडी ऑफ जो ऑर्गन के स्ट्रक्चर एंड फंक्शन की स्टडी क्या कहलाता है? ऑर्गेनोलॉजी। तो study of function and structures of organ, study of function function and structure of organ is called organology. और ऑर्थोलॉजी, ऑर्थोलॉजी मतलब क्या हो जाएगा? Study of study of joint. तो क्या कहला जाएगा अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर। और ऑन्कोलॉजी क्या कहलाता है? Study of cancer, study of cancer. और ऑर्निथोलॉजी क्या कहलाती है? Study of bird, study of bird. पक्षियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑर्निथोलॉजी। और अगर कभी पूछ लेता है, ये कभी कभी ही नहीं, यानी पूछा ही जाता है मोस्टली कि birdman of India, birdman of India, तो बर्डमैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? डॉक्टर सलीम अली खान को, डॉक्टर सलीम अली खान को। किसको कहा जाता है? डॉक्टर सलीम अली खान को, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़े अब अपन कि शल्य क्रिया में ऑर्थोप्लास्टी क्या है? तो जब शल्य क्रिया मतलब सर्जरी के दौरान ऑर्थोप्लास्टी क्या होगी? ओपन हार्ट सर्जरी, तो मतलब ये किससे रिलेटेड हो गई? हार्ट से।
गुर्दा प्रत्यारोपण, किडनी ट्रांसप्लांट, ये किससे रिलेटेड हो गई? किडनी से। और कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन, हिप जॉइंट रिप्लेसमेंट, तो जब कूल्हे के जोड़ को हिप जॉइंट का रिप्लेसमेंट किया जाता है तो जब सर्जरी की जाती है उसे क्या कहते हैं? आर्थोप्लास्टी। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर। अपना राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। और रुधिर रुधिर आधान, ब्लड ट्रांसफ्यूजन, तो ये तो आप जानते हैं कि जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रक्त किया, वो ब्लड चढ़ाया जाता है, तो क्या हो जाएगा? रुधिर आधान हो जाएगा। तो अपना राइट आंसर इस पे क्या गया? C number, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन। टिटैनी रोग निम्न में से किस तत्व की कमी से होता है? तो टिटैनी, एक टिटैनी रोग होता है, एक कौन सा होता है? टिटनेस रोग। तो जो अपना टिटैनी रोग होता है, तो ये टिटैनी रोग कैसे होता है? तो देखो, जो अपना टिटैनी होता है, टिटैनी, तो ये कहाँ होता है? ये जो मसल्स होती है ना, मसल्स में होने वाला रोग है। कौन? टिटैनी। और इसको क्या बोलते हैं? स्टेफनेस ऑफ मसल्स, मतलब स्टेफिनेस ऑफ मसल्स यानी मसल्स में क्या हो जाता है कि, और इसमें से क्या होता है कि जब हड्डियों में अचानक क्या आ जाता है, अकड़न आ जाता है ना, उसी को अपन क्या बोलते हैं? टिटैनी रोग बोलते हैं, स्टेफिनेस ऑफ मसल्स, राइट। और ये किसकी वजह से, किसकी कमी से हो जाता है? कैल्शियम की कमी से। और एक हार्मोन्स और होता है, उसकी वजह से क्या होता है कि जो कैल्सीटोनिन हार्मोन, कौन सा? कैल्सीटोनिन, तो क्या होता है जब कैल्सीटोनिन हार्मोन का क्या होता है, सिक्रेशन होता है, तो जो अपना कैल्शियम होता है वह क्या हो जाता है, डिक्रीज करने लगता है, डिक्रीज होने लगता है, तो जिससे क्या हो जाता है, टिटैनी रोग हो जाता है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, कैल्शियम। और एक बात जान लीजिए, एक तो हो गया टिटैनी और दूसरा क्या होता है, टिटनेस। इस पे आप लोग कंफ्यूजन हो जाओगे, है ना, तो इस पे कंफ्यूजन होने की बात नहीं है। टिटैनी अलग होता है और टिटनेस रोग अलग होता है। जो टिटनेस होता है यह कैसा होता है, बैक्टीरियल जनित होता है। कैसा होता है, बैक्टीरियल डिसीज होती है, है ना। ये कौन से बैक्टीरिया की वजह से होता है, क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी। इसीलिए इस पे आप कंफ्यूजन हो जाते हैं क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी में, क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी। तो अब अपने को कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक। तो और ये जो टिटनेस होता है ये कैसे कैसे हो जाता है, अगर किसी जंग लगी वस्तु से चोट लग गई तो क्या हो जाता है, टिटनेस रोग हो जाता है। तो इससे क्या हो जाती है, जो अपनी तंत्रिका तंतु है, है ना, जो अपना नर्वस सिस्टम है, क्या हो जाता है? नर्वस सिस्टम इससे प्रभावित होता है। कैसा हो जाता है? वह अकड़ के धनुष के आकार का, धनुषाकार हो जाता है। किसमें? टिटनेस के रोग पे। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन कि नाखून काटते समय दर्द नहीं होता क्योंकि नाखून मृत कोशिकाओं के द्वारा बने रहते हैं जिनमें रक्त संचरण नहीं होता, या नाखून शरीर का बेकार हिस्सा है, या नाखून कैल्शियम फॉस्फेट के बने होते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो नाखून को जब काटते हो तो दर्द क्यों नहीं होता है, बताइए। तो देखो, जो अपने नाखून होते हैं वह किसके बने होते हैं? किरेटिन प्रोटीन के। किसके बने होते हैं? किरेटिन प्रोटीन के। Keratin protein. तो जो अपने नाखून होते हैं किरेटिन प्रोटीन के बने होते हैं। इसके अतिरिक्त नाखून के अतिरिक्त कौन-कौन हो गए? अपने बाल भी होते हैं और पशुओं के सींग हो गए, उनके खुर हो गए, ये सब किसके बने होते हैं? किरेटिन प्रोटीन के बने होते हैं। तो क्या होता है कि जो ये किरेटिन प्रोटीन होते हैं ये किसके? डेड सेल्स के, डेड सेल के लिक्विड से बने हुए होते हैं। तो जब डेड सेल के लिक्विड से बने होते हैं तो क्या होता है कि इनमें क्या ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है। ब्लड सर्कुलेशन इनमें क्या होता है? एब्सेंट होता है। ब्लड सर्कुलेशन क्या होता है? एब्सेंट होता है। ब्लड सर्कुलेशन एब्सेंट होता है, जिससे अगर हम जिससे हम इनको नाखूनों को काटते हैं तो क्या होता है? कोई दर्द नहीं होता है। ठीक, किरेटिन हुआ, एक और आता है कौन सा? कैरोटीन। कैरोटीन किसमें पाया जाता है? कैरोटीन पाया जाता है गाजर में, राइट। जो विटामिन ए का क्या होता है? पूर्ण पदार्थ, मुख्य सोर्स होता है। किसका? विटामिन ए का। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या होगा? ए नंबर, कि जो नाखून होते हैं वह किससे बने होते हैं? मृत कोशिकाओं के द्वारा, जिनमें रक्त संचरण नहीं होता है। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं अब अपन। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि जो ऑस्टियोपोरोसिस होता है वह किस रोग से संबंधित है? हड्डी, गुर्दा, दिल या फेफड़ा। तो आप लोग इसका उत्तर जरूर दीजिएगा। और अगर जो जिसने अगर ऑस्टियोपोरोसिस के बारे में हमने पिछले अभी यानी कुछ क्वेश्चनों में ऑस्टियोपोरोसिस का जिक्र भी किया है, तो अगर जिसने ये वीडियो पूरी देखा होगा तो उससे ये आंसर बन जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल अगली नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत। जाते जाते लास्ट में कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा, और अगर अभी आप अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।